आप सबी का स्वागत है एक और न्यू व्लॉग में जैसे कि हमने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि हम लोग युनिवरसिटी टूर का एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हमारा पूरा केंपस दिखेगा ज्यादा तर लोगों को यहां के केंपस के बारे में कुछ पता नहीं है तो आज हम आये हैं युनिवरसिटी में उससे पहले मैं एक बात की बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो मेक शूर कि आप सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करे सो उससे हमें भी मोटेशन मिलेगी और आपको भी हमारा कंटेंट अच्छा लगे गया तो युनिवरसिटी में तीन केंपस इसे में केंपस पार्क व्यू और वन तो आज हम शूर करने वाले में केंपस में लाइकली टू पार्स रहेंगे देन अधर केंपस रहेंगे थर प और यहां पे रहते हैं मुश्री business major के क्लासीजञ और मेरा majorbl怎麼了 सो मेरे almost 70 पसन क्लाशीज यही पे रहते हैं scrollה ए अब ए मग Day को दोनों के क्लासीज रहते हैं तो मैं आपको अंदर से ढिखाता हूँ तå चलते हैं अंदर मैं आया हूँ शनाइटर हौल के अंदर और मैं आपको एक शॉर्ट टूर्ट देठा हूँ शनाइटर हौल की जहां पर बिस्नेस क्लासिस, कंप्प्टर क्लासिस, एंड एंड एक क्लासिस रहते हैं उसका तो लेट्स को चलते हैं कि अप्टर अपके शनाइटर हौल की जहां आपको चाहते हैं है तो गाइस अब भी मैं जा रहा हूं डाउंस्टेर्स यहां पर है कैफेट एरिया तो मैं आपको दिखाऊंगा एंड यहां पर बिजनस क्लासेज भी रहते हैं सो ट्राइ करूंगा कि कोई एक क्लास अपको दिखा सको तो लेट्स को चलते हैं तो कर दो कि अब भी मैं जस्ट शनाइडर हॉल से लोडिंग जोन तक आया यहां से मैं जा रहा हूं रूड हॉल पे जहां पे साइंस और टेक्नोलोजी के क्लासिज रहते हैं यहां पे छोटा सा म्यूजियम जैसा भी अंदर बना है हुआ है देन कुछ टाइनासौर स्कुल्चर भी लगे हुए एंड अंदर का भी दिखाने का ट्राइब करूंगा तो चलते हम लोग अंदर कि अब अब यहां पर जैसे एंट्री करों के आपको दोनों साइड की वाल्स पर लगे गए ऐसे पोस्टर्स और रॉक्स और अधर थिंग्स मतलब यहां पर पूरा जीओ साइन्स और अगेरा का क्लासिस रहता है तो उसके रिलेटर इन्हों ने पूरा वाल पर दिखाया हुआ है यह सब आपको स्कल्प्टर यह और इन्हों नहीं है यह सब वह कहते हैं रोक्स और मिनरल्स उसका इन लोगों ने पोस्टर्स कराया हुआ है जैसे आप इन अपर को बेजिक इन्फोर्मिशन वसें यहां पर क्लासिस रहता है तो यह है यहां के ओल मेजर जाय है पर आपको और एक म्यूसरम यहां पर सो हम जाते वहां पर कि अब भी मैं जश्ट आया है यहां पे एक और म्यूजियम है सो आप देगी सकते हो देखो कर सकते हैं यहां पर यहां पर ऐसा रहता है कि इन लोगों इसकल्प्ट्टर जैसा बनाय हुआ है हमारे जो हिस्ट्रिकल आनिमल्स थे लाइक को ऊशन में और ऐर्फ पे जो भी एंस्टिक्ट ओ गये लुप्त हो गये उनका इन लोगों ने का स्कल्प्चर जैसा बनाया हुआ है आपको सिनेमेटिक के जरी वह दिखाता हूं आप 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 झाल आया रूड होल के बाहर एंड अभी मैं आपको दिखा हूँगा कि यहां का एंवर्मेंट कैसा है व्यू कैसा है एंड यहां पास-पास में कौनसे कौनसे हौल सेन और है मतलब हाइनिक सेंटर वूड हौल ओनर्स कॉलेज एंड एक तरीके से देखा जाए तो यह पूरी निवर्सिटी दिखेगा तो मैं आपको दिखाता हूँ और होल सेंट एंवार्मेंट के सब्सक्राइब है तो यह पीछे लाइब्रेरी है यह यह लीओनर्स कॉलेज यहां पेगर आपके अच्छे ग्रेड से रहेंगे तो आपके क्लासे यहां ही पर नेक्स सेमिस्टर के ल अब हम कंटीन्य करते हैं नेक्स्ट हॉल पर अगाइस अभी मैं आया हूँ युनिवर्सिटी के दूसरे पार्ट में यहां पे साइंस साइंस क्लासिज एक्स्टा करिकुलर्य अक्रिक्टिटिस के क्लासिज लाइक मुजिक एट्सेटर एंड यहां पे एक ओडिटोरियम भ यह सब पीछे का देखोगे तो यह सभी क्लासिज वगेरा कर रहता है तो अभी हम यहां से लेफ्ट जाएंगे तो आएगा लाइबरेडी वह मैं आपको आगे दिखाऊंगा तब तक आप देखो कि यह क्लासिज और बिल्डिंग कैसी है तो गाइस यह बिल्डिंग है जहा हाएंगे अपने नेक्स पार्ट में यह जो समने वाली बिल्डिंग आपको दिख रहे हैं वहां पर वो केमेस्ट्री और साइंस के क्लासिज रहते हैं जो इसी के कॉंबिनेशन है यह है यहां पर आपका म्यूजिक के क्लासिज रहेंगे यह और आप आपका क्लासिज रहें ये और इवेंट वगेरा यहां पे रहेंगे so guys हम अब भी आये है library में यह वर्डो लाइबरेडी यहां पर आपको अपने जो यहां का student ID रहेगा उससे आप यहां प्रिंटिंग वगेरा कर सकते हो जाके आपको स्टड़ी करना है तो वह भी कर सकते हो यह जो हमने साइंस के क्लासे दिखा है उसके आप बिल्कुल पांस में है आपको दूर से ही दिख जाएगा यह वाला विल्डिंग सो यह लाइबरेरी और यहीं पर हमारा फर्स पार्ट एंड होता है सो गाइस फर्स पार्ट के लिए इतना ही रखते हैं बाकी का युनिवर्सिटी का एरिया आपको सगेंड पार्ट में दिखाएंगे तब तक आप यह पार्ट को देखो और बताओ कि आपको कैसा लग रहा है आपको अगर हमारे वीडियो और व्लॉक्स पसंद आ रहे हैं तो मेक शूर आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करो नॉटिफिकेशन बेल को ओन करो ताकि हम कोई भी नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नॉटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगी एंड यह वीडि स्थाइब करें देखे।